खबर लखनाउ से है और द्योगिक विकास और उससे जुड़े विभागों का धाई घंटे प्रेजेंटेशन चला उर्जा, उड्डियन, PWD, MSME, 1 एवं पर्यावरन, जलशक्ती विभाग का प्रेजेंटेशन हुआ NXC भवन में ECM योगी के सामने प्रेजेंटेशन दिया गया और 100 दिनों का एजंडा इस प्रेजेंटेशन में तयार हुआ बैठक में सभी मंत्री मौझूद रहे लटनाओ से इस वक्त की बड़ी खबर आप देख रहे हैं जहां पर ओद्योगिक विकास और उससे जुड़े विभागों का धाई घंटे तक प्रेजेंटेशन चला है इससे परले कुशी विभाग का प्रेजेंटेशन हुआ था आज ओद्योगिक विकास और उससे जुड़े विभागों का प्रेजेंटेशन हुआ सेक्टर वाई जो दस-दस विभागों का सेक्टर बना करके करकम हो रहा है उसमें सभी विभागों का एक रोड मैट तैयार हो रहा है हम उस संकल को कैसे पूरा करेंगे और बहतर कैसे यूपी को करें उत्तर प्रदेश उत्तम प्रदेश है अब सर्वत्तम प्रदेश बनने की अधिक्तम काम हो तो उसी करम में आज कई विभागों के पर करवाई की बात हुई उर्चा विभाग को लिया गया तो कई विभागों पे आज प्रजेंटेशन हुआ है और जिस तरह की गतिविदियां आज दिन आगे बढ़ ही लगता है कि आने वाले पांच वर्सों में उत् की नई उचाईयों को चुएगा सौ दिन के छे मां के दो साल के और अगले पांस साल तक की सारी योजनाओं पर डिसकसन हुआ है निश्यति उत्तर प्रदेश को वो एक बहुत अग्रणी प्रदेश बनाने की दिसा में जो हमारी शुरुआत है वो बहुत शांदार होगी उ लोग नर्मान विभाग का और खादी ग्रामोद्दो का कई विभागों का प्रजेंटेशन हुआ जो भी उसमें हम लोग सो दिन में डो बर्स में पांच बर्स में जो योजनाओं है वो पूरी करेंगे निश्यत रूप से उत्तर प्रदेश अति उत्तम प्रदेश की और आ वाने मुकमंत्री जी के साथ में प्रजेंटरिसन थी अपने विभागों के बारे में कुछ विभागों किया चर्चा होनी थी उसी पर चर्चा हुई हम लोगों ने भी अपनी बात वां पर रखी है अभी देखे सारी चीजें आ रहे ही निकल कर कि हम लोगों के करकर कि हम द बड़ी खबर आपको बता रहे हैं अगले दो दिनों तक विभागों का प्रेजेंटेशन नहीं होगा कल से दो दिनों के